जय श्री राम doston, मैं प्रकाश कुमार अपने यूट्यूब चैनल लाइट बीट पे आप लोगों का स्वागत करता हूं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं tiktok के ऊपर में। तो tiktok के ऊपर में बात करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि बहुत सारी nagetivity जो है tiktok के द्वारा failaya ja rha hai, ठीक है। तो क्या-क्या nagetivity जो है, अ, tiktok के द्वारा failaya ja rha hai और इसका असर जो है हमारे यूथ पे क्या पड़ने वाला है, छोटे-छोटे बच्चों पर क्या पड़ने वाला है, इसके ऊपर अभी हम लोग क्या करने हैं, डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले चीज़ हम लोग बात करते हैं tiktok से जो फैलने वाली कुछ कुछ मेन पॉइंट nagetivity, ठीक है। तो उसमें पहला नेगेटिव इसमें क्या क्या आता है वो आप लोग को मैं अभी आप लोग को बताता हूँ। मेरे द्वारा, आ, मतलब हमको जो लगता है कि इसके, इससे क्या क्या nagetivity फैल रहा है वो हम आपको बताते हैं, ठीक है। सबसे पहली नेगेटिव की अगर इसमें बात किया जाए तो इसमें पहला हमको नज़र आता है कि इसमें क्या है कि अभी आप लोग कुछ दिन पहले अगर देखे होंगे, आ, आप लोग का नहीं होगा तो वो वीडियो मैं अभी मेंशन कर दूंगा इसमें, ठीक है। क्या है कि एक लड़की जो है नेशनल एंथम को जो है फिंगर दिखा रही है, ठीक है, gali दे रही है, भद्दी भद्दी गालियाँ दे रही है नेशनल एंथम को, ठीक। जहाँ हम लोग कहीं पे अगर नेशनल एंथम अगर कहीं पे बजता है तो हम लोग रुक जाते हैं, अपने काम को नहीं करते, स्टैंड हो जाते हैं। और वहीं पे क्या कर रही है एक लड़की जो है आराम से बहुत ही आसानी से जो है नेशनल एंथम को gali दे रही है। एक ये बहुत बड़ी पॉइंट बन जाती है। तो ये ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग बहुत पूरे bharat के लोग जो हैं, पूरे भारतीय सारे लोग जो हैं नेशनल एंथम को रिस्पेक्ट करते हैं और एक लड़की जो इंडिया के बाहर रह करके वो क्या कर रही है, नेशनल एंथम को gali दे रही है, ये गलत हो रहा है। अब इसमें इसके ऊपर और हम लोग बात करते हैं। आप लोग कुछ दिन पहले अगर देखे होंगे तो कुछ कंट्रोवर्सी चल रहा था tiktok vsyoutube, ठीक है, जिसमें से आपका, अ, एक कोई टिकटॉकर था जिसका नाम है amir shidaqui। वो क्या किया था कि मतलब खुद को पहले तो इतना अच्छा आई जी टी वी पे खुद का वीडियो पोस्ट किया, मतलब ऐसे ऐसे बात कर रहा था जैसे उसके सिवा जो है कोई मतलब सीधा साधा इंसान तो कोई है ही नहीं। लेकिन जब उसका कॉल रिकॉर्डिंग आया, पूरे आप लोग यूट्यूब में कहीं भी छान मारिएगा, कहीं भी सर्च कर लीजिएगा amir shidaqui कॉल रिकॉर्डिंग, तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि वो कितना गंदा इंसान है और किस टाइप के भद्दी भद्दी गालियाँ दिया है। वो चंद पैसों के लिए क्या कर रहा है कि मतलब क्या बोलते हैं, एसिड प्रमोट, अ, के जैसा भी videos भी बनाया है, ठीक है, उसके ऊपर केस भी फाइल हुआ है, यहाँ तक कि उसका आईडी भी जो है वो भी tiktok से ban कर दिया गया है, ठीक है। तो ये सब क्या है, क्या हो रहा है, ये सब nagetivity ही फैल रहा है, ठीक है, कि कोई जो है उसमें एसिड अटैक, अटैक को प्रमोट करने में लगा हुआ है, कोई उसमें जो है रेप को प्रमोट करने में लगा हुआ है। तो बहुत सारे, अच्छा ये तो ये सब तो पॉइंट हो ही गए। अब इसमें एक और पॉइंट मैं अभी, अभी आप लोगों को देने वाला हूँ कि आप लोग जो है देखे होंगे कि अभी tiktok में एक बहुत ज़्यादा मतलब ट्रेंड कर रहा है कि बहुत सारी लड़कियाँ क्या कर रही हैं, हिंदू लड़कियाँ जो है मतलब एक बार हाथ ऐसे फेरी मुसलमान बन गई। ये कहाँ तक सही हो रहा है, ये बहुत ही गलत हो रहा है। अच्छा एक बात बताइए, इसमें क्या है कि अगर वो लड़की को जो है लड़का शायद बोलता है कि तुम हिंदू, हिंदू हो, मैं तुमसे कैसे प्यार कर सकता हूँ, तो वो लड़की क्या कर लेती है, खुद को जो है मुसलमान में कन्वर्ट करके ये कर लेती है, बुर्का पहन लेती है। ये कहाँ तक सही हो रहा है, ये बहुत ही गलत हो रहा है, ऐसा नहीं होना चाहिए। हम लोग को कोई धर्म से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, सब अपने जगह सब सही है, लेकिन इस तरह का प्रमोट मतलब कहाँ तक सही है। यहाँ तक कि मैं कहना चाहूँगा उन हिंदू लड़कियों से जो इस टाइप का मतलब आप लोग वीडियोस बना रहे हो, कुछ फॉलोअर्स और लाइक के लिए खुद की इज्जत को, अपने धर्म को जो है बर्बाद कर रहे हो, ये बहुत ही गलत हो रहा है। मैं तो यही कहना चाहूँगा आप लोगों से, ये रिक्वेस्ट रहेगा मेरा, जो भी लड़कियाँ इस टाइप का जो है आप लोग वीडियोस बना रहे हैं, प्लीज़ ना बनाएं आप लोग। आप लोग समझें थोड़ा सा, अपने धर्म का वैल्यू दें, ठीक है। ये हो गया। अब अब देखिए ये तो कुछ पॉइंट हो गया। अब हम लोग इसमें कुछ अलग पॉइंट बात करते हैं कि tiktok जो है हमारा आने वाला समय में क्या कर रहा है और अभी क्या हो रहा है। तो अभी के जितने भी जनरेशन या बच्चे हैं अभी पढ़ने के बजाय, ठीक है, अभी ज़्यादातर आप लोग देख लीजिएगा, अगर आप लोग को मेरे बातों पे यकीन ना हो तो आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पे आपके घर के बच्चे अगर उनको आप दस मिनट के लिए मोबाइल दो ना तो दस मिनट में पता चला आठ मिनट वो tiktok को यूज़ करता है, ठीक है। और बच्चे जो है tiktok देख करके उनको लगता है कि नहीं हम भी ऐसा कर सकते हैं, वो भी ऐसा करने लग जाते हैं और उनको लगता है हम बहुत बड़ा स्टार बन गए हैं। और ये सोच के साथ वो क्या कर सकते हैं, tiktok बनाना स्टार्ट कर देते हैं, बनाने भी लग जाते हैं, वीडियो पोस्ट भी कर देते हैं और पढ़ाई लिखाई जो है वो बंद कर देते हैं। तो ये बहुत ही गलत हो रहा है। तो जितने भी गार्जियन हैं, जो भी पेरेंट्स हैं, ठीक है, आप लोग से मेरा ये रिक्वेस्ट रहेगा कि आप लोग जो है अपने बच्चे को अगर फ़ोन दे रहे हैं तो उसको कुछ अच्छा अगर यूज़ कर रहा है तो ही आप उसको फ़ोन दीजिए, अदरवाइज़ tiktok के लिए तो मत ही दीजिए, क्योंकि tiktok कहीं ना कहीं उसके दिमाग में ये वायरस भेज रहा है, ये थिंकिंग बना रहा है कि वो मैं भी इस तरह से कर सकता हूँ, मैं भी वीडियो डालूंगा, मुझे भी लाइक कमेंट फॉलोअर्स मिलेंगे, मैं भी सेलिब्रिटी बन सकता हूँ। दो चार वीडियो बच्चे पोस्ट कर लेते हैं, सोचते हैं कि हम सेलिब्रिटी बन गए, ठीक है। तो ये जो है ना, इससे आप लोग जो है अपने बच्चों को बचाएं। यहाँ तक कि मैं भी अपने घर में रिस्ट्रिक्शन लगा चुका हूँ कि अब जो है tiktok कोई मेरे घर पे यूज़ नहीं करता है, किसी के फ़ोन पे हम लोग जो है tiktok यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। ये ज़रूरी था। तो ये सब जो कुछ कुछ पॉइंट जो था वो मैं अभी आप लोगों को बताया, ठीक है। तो इसके ऊपर में और अगर कुछ बात होनी चाहिए, अच्छा, और कुछ वीडियो जो था मैं वीडियो भी कुछ कुछ मेंशन कर दूंगा कि क्या क्या इसमें बहुत ज़्यादा nagetivity फैला रही है, तो वो मैं वीडियो भी इसमें मेंशन कर दूंगा। तो आप लोग दोस्तों, मैं आप लोग से ये कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग को लगता है कि हाँ इसके ऊपर और बात होना चाहिए, कुछ और पॉइंट इसमें बोलनी चाहिए या किसी और टॉपिक पे बात करना चाहिए, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझे आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। मैं उस टॉपिक को कवर करके उसके बारे में इन्फॉर्मेशन मैं आप लोग को दूंगा, ठीक है। तो वीडियो भी हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। जो बेसिक इन्फॉर्मेशन था वो मैंने इस वीडियो पे मेंशन कर दिया, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लोग शेयर कर सकते हैं।